नमस्कार, आप देख रहे हैं the fact India और मैं हूं आपके साथ डिंपल शर्मा। देश में कोरोना संकट के बीच पिछले दिनों Uttar Pradesh से आई वो तस्वीरें तो आपको याद ही होंगी, जहां नदी में शव तैरते दिखाई दिए थे। और हाल ही का वो मंजर भी आपको याद ही होगा जब Uttar Pradesh में घाट के पास मिट्टी में दफन सैकड़ों शवों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी। अब उसी Uttar Pradesh से एक और चौंका देने वाला मामला सामने आया, जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। दरअसल कोरोना की दूसरी लहर में ऐसी कई तस्वीरें आईं जिसने मानवता को शर्मसार किया। कई जगह नदियों में शव उतारते नजर आए। कहा गया कि सभी शव कोरोना संक्रमित है और आर्थिक तंगी की वजह से अंतिम संस्कार न कर पाने की स्थिति में परिजनों ने इन्हें नदियों में प्रवाहित किया। इस मुद्दे को लेकर विपक्ष ने सरकार पर निशाना साधा, जिसके बाद शवों के प्रवाह पर रोक लगाने के साथ ही जल पुलिस की तैनाती की गई। इस बीच Uttar Pradesh के Balrampur जिले से एक वीडियो सामने आया। इस Viral Video में दो युवक एक शव को पुल से राप्ती नदी में फेंकते हुए नजर आ रहे हैं। शव फेंकने वाले दोनों युवकों में से एक युवक PPE Kit पहने नजर आ रहा है। घटना कोतवाली नगर क्षेत्र के राप्ती नदी पर बने सीसी घाट पुल की बताई जा रही है। दरअसल Viral Video राप्ती नदी में फेंका जा रहा शव सिद्धार्थनगर जिले के शौहरतगढ़ के रहने वाले का है। जानकारी में पता चला है कि 25 मई को कोरोना संक्रमित होने पर उन्हें संयुक्त जिला अस्पताल के L2 ward में भर्ती कराया गया था। 28 मई को इलाज के दौरान उसकी मृत्यु हो गई। सीएमओ ने बताया कि कोविड प्रोटोकॉल के तहत मृतक के शव को उनके परिजनों को सौंप दिया गया था। Viral Video में शव को राप्ती नदी में फेंकते हुए दर्शाया गया। इस संबंध में कोतवाली नगर में केस दर्ज करा दिया गया है और मामले की जांच भी की जा रही है। लेकिन यहां भी जांच का विषय है कि PPE Kit पहनने वाला युवक स्वास्थ्य विभाग का कर्मचारी है या कोई और। यहाँ ये बात भी महत्वपूर्ण है कि कोरोना संक्रमण से मरने वाले लोगों के दाह संस्कार के लिए सरकार ने जब 5000 रुपए देने की व्यवस्था की है, बावजूद इसके पुल से शव को नदी में फेंके जाना एक गंभीर आपराधिक घटना है। नमस्कार।